हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से Mishra Education में स्वागत है। जैसा कि हम लोग जान रहे हैं कि हम लोग यहाँ पे फिजिक्स GIC के लिए तैयारी कर रहे हैं, यानी GIC में लेक्चररशिप के लिए जो पोस्ट आई है उसमें फिजिक्स सब्जेक्ट के लिए हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं। अब हम लोगों ने जो टॉपिक पिक किया है ये इलेक्ट्रिसिटी पोर्शन हम लोग कर रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने गॉसेस लॉ ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कर लिया है, साथ ही साथ Electric potential भी कर लिया है, लेकिन उसमें अभी एक पार्ट बचा हुआ है इक्विपोटेंशियल सरफेस का। तो मैं इक्विपोटेंशियल सरफेस का जो वीडियो होगा वो अगली बार करूंगा, मतलब नेक्स्ट वीडियो में इक्विपोटेंशियल सरफेस करूंगा और उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल करूंगा। फिलहाल जो पोटेंशियल के न्यूमेरिकल हैं वो मैं आज करने वाला हूं, क्योंकि पोटेंशियल का न्यूमेरिकल मान लीजिए कि आपको मिलेगा ही, हंड्रेड परसेंट मिलेगा, और काफ़ी इजी तरीके से हम लोग उसको क्वेश्चन बना सकते हैं, यानी कम टाइम में क्वेश्चन हम लोग कर सकते हैं। तो उससे पहले जो लोग आज पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियोस को लाइक करें। देखने के बाद पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस देखिए, आपको जब अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और साथ ही साथ शेयर कर दीजिए। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हमारा एक Telegram group भी चल रहा है, जहां पे आप जाके देख सकते हैं। वहां पे आपको स्टडी मटेरियल, जो भी वीडियोस होते हैं उसकी स्टडी मटेरियल एक दिन बाद अपलोड हो जाता है और साथ ही साथ उस पर क्वेश्चंस हम देते हैं, आप खुद घर पे ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद हर संडे को हम लोग एक टेस्ट पेपर देते हैं, यानी जो भी टॉपिक कवर होगा वो उससे मैं आपको दो तीन दिन पहले इंटीमेट करके बता के संडे को टेस्ट करूंगा। तो ये टेस्ट आपको पैटर्न कैसा होगा क्या होगा सब वहाँ पर बताया गया है, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ से आप तैयारी के लिए एकदम पूरा मटेरियल पा सकते हैं। लेकिन यहाँ आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि चीज़ों को आप डिटर्मिनेशन के साथ करें। अच्छा मौका है, सुनहरा मौका है, हम इसमें सक्सेस हंड्रेड परसेंट होना चाहेंगे, तो उसके लिए हमें मेहनत की भी ज़रूरत होगी। तमाम सर्कमस्टेंसेज ऐसे हैं जो हमें नहीं करने देते, लेकिन हमें उन सबसे उबर के हमें करने की ज़रूरत है। एक दूसरा, ये जो इसमें क्वेश्चंस आने वाले हैं वो बहुत छोटे क्वेश्चंस आने वाले हैं, चूँकि हम सभी लोग पीजी हैं, तो पीजी यानी मास्टर्स हैं, मास्टर इन इन फिजिक्स, तो हमें ये छोटे क्वेश्चंस बोरिंग लगने लगते हैं। लेकिन ऐसा नहीं, हमें बोरिंग नहीं फील करना है, हमें क्वेश्चंस करने हैं, क्योंकि सिलेक्शन डिसाइड होगा जो जिनकी स्पीड अच्छी होगी। क्वेश्चंस बहुत बड़े नहीं आने वाले, बहुत टफ क्वेश्चंस नहीं आने वाले, क्वेश्चंस बहुत छोटे आने वाले हैं, लेकिन एक्यूरेसी और स्पीड बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर होगा एग्जामिनेशन में। इसलिए रेगुलर टेस्ट अगर आप दे रहे हैं तो आपके सक्सेस होने, आपके क्रैक करने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं।
तो हम लोग चलिए शुरू करते हैं, बहुत ज़्यादा बात न करते हुए। तो लेकिन ये मेरा उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो पहली बार देख रहे हैं उन प्लीज़ वो पहले की वीडियोस को जरूर देखें, एटलीस्ट Electric potential की वीडियोस देखें। अगर आप प्रैक्टिस कर, अगर आप Electric potential पढ़ चुके हैं तो आइए हम साथ में क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो मैं यहाँ पे क्वेश्चन बारी बारी से लिख के सॉल्व करूँगा, चूँकि हमारे पास इंस्ट्रूमेंट्स या टेक्निक्स टेक्नोलॉजी कम है तो मैं इसी में काम चला रहा हूँ, आप भी, लेकिन आपको कोई किसी प्रकार का दिक्कत नहीं आने वाला। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। चलिए अब हम लोग पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन हम लोग देखें, यहाँ पर है the electric potential is V, V हमें दिया है v is equal to x square minus two x. उसके बाद पूछ क्या रहे हैं, what is the electric field strength at x is equal to one. तो यहाँ पर x is equal to one पे Electric potential की वैल्यू पूछ रहे हैं और Electric potential का कुछ वैल्यू दिए हैं v is equal to x square minus two x. तो हम लोगों ने Electric potential और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में रिलेशन किया हुआ है। एक था आपके पास E is equal to minus d V upon d r. अब यहाँ पे v देखिए सिर्फ x का फंक्शन है, तो हम लोग सिर्फ क्या कर लें, इसे x में कन्वर्ट कर लें, minus d V upon d x, value put कर दें। तो v की वैल्यू यहाँ पे x square minus two x है, डिफ्रेंशिएट कर दें तो ये माइनस ऑलरेडी जो बाहर रहेगा, अंदर आपका x स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टू एक्स हो जाएगा और टू एक्स का सिर्फ टू बचेगा। ये हमारा आ जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड, लेकिन वैल्यू पूछ रहे हैं x is equal to one पर, तो x is equal to one की यानी आप वैल्यू पुट कर दीजिए, तो आ जाने वाला है माइनस ब्रैक इन हम्म x की वैल्यू टू रख दिए तो माइनस ब्रैकेट में two into one minus two, आप देख सकते हैं वैल्यू मिल रही है जीरो, तो इसका आंसर होगा जीरो, यानी x is equal to one पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जीरो आएगी, जबकि हमारा Electric potential की वैल्यू जो दिया है वो x square minus two x का फॉर्म है और x is equal to one पे उसकी वैल्यू है टू एक्स माइनस टू। तो इसे आप अपनी कॉपी में लिख सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The electric potential at a point x y, एक पॉइंट दिया है x y in the plane, in x y plane is given by V is equal to minus k times x y. Okay, पूछ क्या रहा है कि the field intensity at x at a distance, I am sorry, at a distance r from the origin varies as. तो यहां पर क्या कर रहा है, Electric potential की वैल्यू दे रहा है, दे रहा है किसी पॉइंट पर एक्स वाई प्लेन में, और उस पॉइंट की दूरी ओरिजिन से आर कह रहा है। तो पूछ रहा है कि हमारी जो electric field field intensity, field intensity मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी आर के किस पावर पर डिपेंड करेगी। तो यहाँ पे देखो आर स्क्वायर है, दूसरा ऑप्शन आर है, तीसरा वन अपॉन आर है, चौथा वन अपॉन आर स्क्वायर है। चलिए करते हैं। तो पहले हमें यहाँ पर देखिए Electric potential दिया हुआ है और हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी होगी, क्योंकि अगर हमें पावर जानना है तो हमें इलेक्ट्रिक फील्ड की एक्सप्रेशन को फाइंड करना पड़ेगा। तो चलिए करते हैं पहले। तो देखिए v की वैल्यू यहाँ पे दिया है माइनस के एक्स वाई, इसकी हेल्प से पीछे जैसे हमने क्वेश्चन किया पहला, उसी का एक, एक तरीके से दूसरा उसी जैसा क्वेश्चन है। तो हम इसे यहाँ से क्या कर लेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट कर लेंगे। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या फॉर्मूला था पोटेंशियल के साथ, E is equal to minus d V upon d R. लेकिन अब देखिए यहाँ पर आर जो v है वो x और y पर डिपेंड कर रहा है, तो इसमें हमें d, d के दो कंपोनेंट्स लेने पड़ेंगे, यानी हमें यहाँ पे d, d by r को d upon d x i cap plus d upon d y j cap लेना पड़ेगा। अगर तीसरा होता तो मतलब z भी होता तो d upon d z k cap लेना पड़ता। तो फिलहाल यहाँ पे दो ही है, तो अगर हम लेंगे तो ये मिलेगा minus d upon d x और ये आपका माइनस के एक्स वाई ब्रैकेट में आई कैप, ये रहेगा ना पी की वैल्यू, और फिर उसके बाद d upon d y minus में x k x y j cap. अब डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, ये सिर्फ x को डिफ्रेंशिएट करेगा तो यहाँ पे हमारा वैल्यू बचेगा minus k times y i cap plus, ये प्लस इसको माइनस बना देगा, ये माइनस इस प्लस को माइनस बना देगा, और फिर ये y को डिफ्रेंशिएट करेगा तो y सिर्फ यहाँ वन है, तो ये वैल्यू आ जाएगी के एक्स जे कैप। ये माइनस माइनस पूरे टर्म को प्लस बना देगा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू आ जाएगी यहाँ वो आ जाएगी k times y i cap plus x j cap आ जाएगी। ये आ गई इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू। लेकिन अभी हमें यहाँ पर जो हमारा काम है वो आर फाइंड करना है। आर कैसे निकालेंगे जरा देखते हैं। तो जैसा क्वेश्चन में बताया है कि एक्स वाई पॉइंट पर हमें Electric potential फाइंड करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है, वो या आ गया, ये आ गया, और ओरिजिन से इसकी डिस्टेंस आर है। तो जरा आर को डिस्टेंस निकालें, देखिए क्या मिलता है। ये तो वेक्टर फॉर्म है, तो आर यहां पे आ जाएगा under root x square plus y square, यही आएगा।
तो अगर हम इसका मॉड निकाल लें, जो इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन आया है, तो मॉड ऑफ ई क्या हो जाएगा, k times under root x square plus y square होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। यहाँ पे y square plus x square होगा फिलहाल, क्योंकि आई कंपोनेंट का मल्टीप्लाई वाई है, मल्टीप्लाई मल्टीपल वाई है और जे कैप का मल्टीपल एक्स है, बट वैल्यू यही आएगी। तो आप इसे क्या लिख सकते हैं, आर लिख सकते हैं या मॉड ऑफ आर। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड का वेरिएशन किस पर हो रहा है, आर पर हो रहा है। तो ऑप्शन आई थिंक बी सही होगा, वैल्यू यही है, ऑप्शन बी सही होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि the thousand small droplets of water, क्या है हमारे पास एक हजार ड्रॉपलेट्स मतलब बूंद है वाटर के, ऑफ रेडियस स्मॉल आर, जिनकी रेडियस क्या है small r, and charge Q, सब पे चार्ज क्या है क्यू है। अच्छा, make a big drop of spherical shape, क्या करती हैं ये हजार ड्रॉपलेट्स एक बड़ा सा बिग ड्रॉपलेट बनाती हैं, ठीक है। अब क्या कह रहे हैं कि the potential of big drop, the potential of big drop is how many times the potential of one small droplet. मतलब ये जो छोटे छोटे स्मॉल ड्रॉपलेट्स हैं इनकी पोटेंशियल से कितना गुना बड़ा या बड़ा वाला जो स्फीयर बनेगा, ड्रॉपलेट बनेगा, उसका पोटेंशियल कितना होगा। तो इसमें ऑप्शंस दिए हैं, सेम होगा यानी वन होगा, और टेन यानी टेन टाइम्स, हंड्रेड इंटू मतलब हंड्रेड टाइम्स, और थाउजेंड मतलब थाउजेंड टाइम्स। चलिए करते हैं क्वेश्चन। है क्वेश्चन आसान बट थोड़ा सा सिंसियरली करना पड़ेगा। तो देखिए क्वेश्चन में अब हमारे पास ऐसे छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स हैं, तो एक ड्रॉपलेट्स का क्या पोटेंशियल होगा, V is equal to K Q by R। K आपका one by four pi epsilon naught होता है। अगर हम खाली ड्रॉपलेट की पोटेंशियल की बात करें, आउटसाइड नहीं, सिर्फ उसके सरफेस पर, तो ये उसकी पोटेंशियल होगी, ठीक है। अगर हम थाउजेंड ले ले रहे हैं तो थाउजेंड टाइम्स क्या होगा, चार्ज, भाई सब पे चार्ज क्यू है तो क्या होगा, ये आपका thousand times K Q by R हो जाएगा। ये हमारा पोटेंशियल होगा बिग ड्रॉप का। लेकिन अब हमें कंपेयर करना है कि कितना टाइम बढ़ेगा, तो आप कहेंगे सर ये तो हजार गुना बढ़ गया। नहीं, अभी हमें रेडियस के बारे में जानकारी नहीं है, इस वजह से क्यों, क्योंकि ये बिग ड्रॉप है और स्मॉल आर स्मॉल आर की जो छोटी वाली हमारी ड्रॉपलेट्स है, इस वजह से यहाँ हमें रेडियस कुछ और रखना होगा, कैपिटल आर मान लीजिए रख लिया। तो अगर एक बार हम इस आर और स्मॉल आर में रिलेशन फाइंड कर लें, क्योंकि आप देखो ना हमने क्या कहा, छोटा अगर ड्रॉपलेट है तो उसकी रेडियस कुछ और होगी, एक बड़ा जब ड्रॉपलेट बनेगा तो उसकी रेडियस कुछ और होगी, तो पोटेंशियल में जो आर है वो चेंज हो जाएगा। हालांकि ये वैल्यू मतलब सही है, लेकिन हमें ये निकालना है कि ये दोनों कितने मतलब गुना है, इसका कितना गुना ये है। तो चलिए निकालते हैं स्मॉल आर और कैपिटल आर में रिलेशन। उसके लिए हम जाएंगे अपने क्लास टेंथ के मैथ्स में, जिसमें हम लोगों ने क्या किया था, मेंसुरेशन में वॉल्यूम सेम करके दो बॉडीज की अलग अलग शेप, मतलब हमने एक क्या किया, एक को पिघला के दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट किया, वही यहाँ पे करेंगे। तो यहाँ छोटे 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 ड्रॉपलेट्स मिलके क्या कर रहे हैं, बड़े ड्रॉपलेट्स बना रहे हैं। तो इसका मतलब सारी वॉल्यूम क्या हो जा रही है, आ, सेम है, मतलब हजार ड्रॉपलेट्स का वॉल्यूम अगर हम ऐड कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा, बड़े वाले शेप का ड्रॉपलेट मिल जाएगा। तो हजार इंटू स्मॉल ड्रॉपलेट, तो स्मॉल ड्रॉपलेट्स की रेडियस स्मॉल आर है, तो वॉल्यूम कितना हो जाएगा, स्फीयर फॉर्म में है तो four upon three pi small r cube. अच्छा, तो ये किसके इक्वल होगा, ये बड़े वाले ड्रॉपलेट के वॉल्यूम के इक्वल होगा। तो बड़ा वाला वॉल्यूम का, बड़ा वाला ड्रॉपलेट का रेडियस कितना है, कैपिटल आर, तो वॉल्यूम कितना हो जाएगा, four upon four upon three pi r cube. तो four upon three, four upon three cancel हो गया, पाई पाई से कैंसिल हो गया, बचा क्या, r cube is equal to small r cube into thousand. हमें तो आर चाहिए, तो आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, टेन टाइम्स स्मॉल आर, ये आ गया। तो अब हम अगर इसमें वैल्यू रख दें तो हमारा काम हो जाएगा। तो थाउजेंड के क्यू, आर की वैल्यू कितना है, ten times small r, cancel कर दें तो यहां बच जाएगा हंड्रेड और यहां पे आपका K cube upon small r. K cube upon small r क्या है, एक ड्रॉपलेट का पोटेंशियल जो कि यहां पे लिखा हुआ है। तो इसका मतलब कि हंड्रेड टाइम्स पोटेंशियल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, जबकि अगर हम मतलब अगर हजार ड्रॉपलेट्स को एक साथ ले आ रहे हैं। आई थिंक ये क्वेश्चन समझ में आ गया, दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, assume that an electric field E thirty x square i cap exist in in space. तो स्पेस में कहीं पर हमारा ये इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करता है। उसके बाद कह रहे हैं कि the potential difference V A minus V O, हमें क्या करना है, the potential difference V A minus V O, where V O is the potential at origin and V A at x is equal to two. तो हमें क्या करना है, हमें V A minus V O की वैल्यू फाइंड करनी है, जहां पर वी ओ ओरिजिन पर पोटेंशियल माना जा रहा है और V A x is equal to two पर। तो चलिए करते हैं। अब इससे पहले जो पहला और दूसरा क्वेश्चन आज इस वीडियो में हम लोग ने किया, उसमें हमारे पास Electric potential दिया हुआ था और हम लोगों ने इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड किया था, लेकिन यहाँ पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड दिया है और Electric potential फाइंड करना है, तो फॉर्मूला वही रहने वाला है, बस थोड़ा सा उसमें हम मॉडिफाई कर देंगे। तो E is equal to minus d V upon d R होता है, चूंकि ये सिर्फ x में है तो हम इसे dv by D x कर लेंगे। तो E V is equal to minus d V upon d x. अच्छा, dx को इधर भेज देंगे तो ये dv dx हो जाएगा, E dx, इसको इधर ले ले रहे हैं तो ये माइनस ई डी एक्स हो जा रहा है, ठीक है। अब इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू दिया है उसमें ध्यान से देखिए thirty x square i cap ये वैल्यू दिया है। तो यहाँ पे dx अगर मैं इसको वेक्टर में करता हूँ, इसको भी वेक्टर में हमें करना पड़ेगा, तो यहाँ पे इन दोनों का क्या है, एक ही डायरेक्शन में है, तो ये हम इसे क्या लिख सकते हैं, माइनस में ई डी एक्स लिख सकते हैं। ओके, तो वैल्यू पुट करते हैं और सॉल्व करते हैं, देखते हैं क्या आता है। लेकिन हमें यहाँ पे पहले इंटीग्रेट करना पड़ेगा। इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन करना पड़ेगा वी नॉट से वी ए तक dv, और इस तरफ integration x is equal to zero से टू तक, क्योंकि ओरिजिन से वी ओ ओरिजिन पर है और V A x is equal to two पर है, तो वैल्यू रख देते हैं thirty x square i cap, ठीक है। इसे इंटीग्रेट करके वैल्यू रखना पड़ेगा ऐसे माइनस के साथ, ठीक है। तो अब इसका इंटीग्रेशन तो simple V A minus V O होने वाला है जो हमें फाइंड करना है, और यहाँ पे थर्टी हमारा आउटसाइड आ जाएगा, एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन करेंगे, sorry I am sorry integration करेंगे, यहाँ पे आई कैप नहीं होगा तो ये आ जाएगा x cube by three. I cap इसलिए नहीं होगा क्योंकि एक्स और आई सेम डायरेक्शन में है, डॉट प्रोडक्ट बन देगा, तो ये जीरो टू टू, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका माइनस टेन, और अगर आप इसमें वैल्यू रखेंगे तो टू की वैल्यू रखेंगे तो ये एट देगा, और जीरो रखेंगे जीरो दे देगा, तो कोई बात ही नहीं। तो यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी माइनस एटी, ठीक है, जूल्स पर कूलम। तो ऑप्शन ए करेक्ट है इसका। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर फोर चार्जेस हैं, Q one is equal to two into ten to the power minus eight coulomb, Q two है minus two into ten to the power eight coulomb, minus eight coulomb, और इसी तरीके से क्यू थ्री है minus three into ten to the power minus eight coulomb, और क्यू फोर है six into ten to the power minus eight coulombs are placed at the four corners of square. तो किसी स्क्वायर के चारों कॉर्नर पर ये चार्जेस रखे गए हैं, ओके। और कॉर्नर जो स्क्वायर की साइड है वो रूट टू मीटर है, ओके। फिर क्या कह रहे हैं कि what is the potential at the centre of the square, तो उसी स्क्वायर के सेंटर पर क्या पोटेंशियल होगा, चलिए जरा देखते हैं। इस तरीके से मान लीजिए हमारे पास क्या है, स्क्वायर है जिस पर charges Q1, Q2, Q3, Q4 रखा गया है और सेंटर पे हमें पोटेंशियल निकालना है। साइड दिया है रूट टू मीटर, तो हमें सारे चार्जेस से निकालना होगा। चार्जेस की वैल्यूज तो पता है, बस हमें डिस्टेंस पता लग जाए तो हम डायगोनल का साइज निकाल सकते हैं। स्क्वायर का डायगोनल जो होता है वो होता, आप निकाल सकते हो, पाइथागोरस थ्योरम से भी निकाल सकते हो। आ, क्या होगा अगर इसे आप बेस मान लो, इसे परपेंडिकुलर मान लो, तो यह आ जाएगी रूट टू का स्क्वायर प्लस रूट टू का स्क्वायर आ जाएगा आपका फोर रूट में या टू आ जाएगा। तो ये पूरी लेंथ टू हो जाएगी और सेंटर हाफ डिस्टेंस पर होगा तो वन मीटर। तो सारी डिस्टेंसेस क्या हो जाएंगी, कॉर्नर से सारे डिस्टेंसेस वन मीटर माने जाएंगे सेंटर तक। चलिए हमें चार्जेस पता लग गए और हमें क्या पता लग गया, चार्जेस सर, चार्जेस से पॉइंट की डिस्टेंस। तो Electric potential क्या होता है, एल्जेब्रिक सम होता है। अगर किसी पॉइंट पर नेट पोटेंशियल निकालना है तो एल्जेब्रिक सम यूज करेंगे, यानी के के आपका one by four pi epsilon naught है, जहां पे जरूरत होगी वहां यूज कर लेंगे, और आर की वैल्यू वन है तो हम लोग वन बाहर ले रहे हैं। सम ऑफ द चार्जेस कर देते हैं, तो सम ऑफ द चार्जेस में क्यू वन की वैल्यू आप देखिए टू है तो टू हम यहाँ ले लेते हैं, फिर माइनस टू, फिर उसके बाद minus three plus six into ten to the power minus eight. K की वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught और ये कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पे बचेगा थ्री, क्योंकि देखिए minus two plus two cancel हो जाएगा, माइनस थ्री और ये तो बचेगा थ्री, तो इसे हम लोग three into ten to the power minus eight लिख सकते हैं। ठीक है, माफ कीजिएगा, ये शायद मैं एक बार चेक करके बताता हूँ। हाँ, ये सारे चार्जेस के पावर में ten to the power plus minus eight, ठीक है, सही है। चलिए अब one upon four pi epsilon naught की वैल्यू रख दें, ये होती है nine into ten to the power nine, इसकी वैल्यू होती है into three ten to the power minus eight, nine three जा ट्वेंटी सेवन और टेन टू द पावर नाइन और ten to the power minus eight कर देंगे तो यहाँ बच जाएगा टेन, आ जाएगा टू सेवेंटी वैल्यू, यानी टू सेवेंटी वोल्ट हो जाएगा इसका आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये क्वेश्चन है two concentric sphere of radius capital R and small R, लेकिन कंडीशन दी है कि आर बड़ा है स्मॉल आर छोटा है, यानी आर रेडियस का जो स्फीयर है कैपिटल आर रेडियस का वो बड़ा स्फीयर है और स्मॉल आर का छोटा। Have similar charges with equal charge densities. Charges का नेचर जो है वो सेम है, अगर एक पर प्लस है तो दूसरे पे भी प्लस ही है, लेकिन चार्ज डेंसिटीज भी यहां पर इक्वल दी गई है, चार्ज डेंसिटीज सिग्मा। फिर what is the electric potential at common centre, हमें क्या करना है, कोसेंट्रिक स्फीयर्स के हमें क्या करने हैं, कॉमन पोटेंशियल फाइंड करना है, यानी सेंटर पे पोटेंशियल फाइंड करना है। तो ऑप्शन दिया है sigma upon epsilon naught, option B है sigma upon epsilon naught bracket में आर माइनस स्मॉल आर, और सी है sigma upon epsilon naught bracket में आर प्लस स्मॉल आर, और ऑप्शन डी है sigma upon epsilon naught R. चलिए इसका एक फिगर देखते हैं, फिर इसको क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे दो कोसेंट्रिक स्फीयर्स दिए गए हैं, एक स्मॉल आर रेडियस का, एक कैपिटल आर रेडियस का। तो इसे स्मॉल आर समझ समझ लीजिए और ये जो बना रहे हैं इसे कैपिटल आर मान लेते हैं। इस पे भी चार्ज क्यू है, इस पे भी चार्ज क्यू है। चार्ज डेंसिटीज यहाँ पर डिफरेंट है, इस वजह से एक पे चार्ज Q1, एक पे चार्ज Q2 एज्यूम करना पड़ेगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर अलग अलग चार्ज डेंसिटी है, तो इस वजह से चार्जेस की जो क्वांटिटीज होंगी वो क्या होगा, अलग अलग होगा, क्योंकि चार्ज स्फीयर का साइज अलग है, चार्ज डेंसिटी सेम है, इस वजह से चार्ज की क्वांटिटी अलग होगी। तो पहले पे Q1 पर चार्ज, Q1 चार्ज कितना होगा, Q1 होगा हमारा 4 पाई आर स्क्वायर, ये इसकी सरफेस हो गई और इसकी सरफेस चार्ज थी सिग्मा, और चार्ज Q2 कितना बनेगा, 4 पाई आर स्क्वायर, यहाँ पे स्मॉल आर स्क्वायर होगा सिग्मा। चलिए अब electric potential at the centre क्या होगा, दोनों स्फीयर पे जो चार्जेस हैं, स्फीयर के अंदर का पोटेंशियल होता है one by four pi epsilon naught Q by R, R क्या होगा, रेडियस होगा। तो बड़े स्फीयर और छोटे स्फीयर का जो रेडियस, जो पोटेंशियल होगा वो सेंटर पे क्या होगा, एक का होगा। अगर बड़े की बात करें वी वन तो one upon four pi epsilon naught Q one upon capital R, और वहीं हमारा वी टू क्या होगा, one upon four pi epsilon naught Q two by small R. अब दोनों को क्या कर देना है, सम कर देना है। दोनों जब सम कर देंगे तो one upon four pi epsilon naught common आ जाएगा और अंदर बचेगा Q one upon capital R, Q two upon small R. चलिए इसको और सॉल्व कर लेते हैं क्योंकि हमें सिग्मा में ले आना है। तो Q1 की वैल्यू रखते हैं और Q2 की वैल्यू रखते हैं। One upon four pi epsilon naught, Q one की वैल्यू देखिए four pi R square sigma है, सिग्मा बाहर पहले लिख लेते हैं four pi R square sigma upon R, और इसी तरीके से उस दूसरे वाले फैक्टर की वैल्यू, ठीक है, आर आर से कैंसिल हो गया, इस तरीके से यहाँ से आर कैंसिल हो गया, फोर पाई सिग्मा कॉमन है, ले लीजिए फोर पाई सिग्मा बाहर, नीचे four pi epsilon naught, bracket में बचा यहाँ से आर और यहाँ स्मॉल आर दूसरे प्लेस पे, फोर पाई फोर पाई से कैंसिल हो गया। तो देख सकते हैं ऑप्शन सी जो है उसी से मैच करता हुआ आंसर आ रहा है, यानी sigma upon epsilon naught capital R plus small R, ये हमारे पास वैल्यू आ रही है।
चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए हमारे पास है the conducting sphere of radius R. हमारे पास एक कंडक्टिंग स्फीयर है जिस पर जिसकी रेडियस आर है, is given a charge Q, तो उसको क्या दिया जा रहा है, चार्ज दिया जा रहा है क्यू। द फिर क्या पूछ रहे हैं, the electric potential and electric field at the centre of the sphere. तो उस स्फीयर के सेंटर पर Electric potential और इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा रेस्पेक्टिवली। तो वैल्यूज दी गई हैं, एक दिया है जीरो एंड क्यू, दूसरा दिया है Q four pi epsilon naught R, option B है Q upon four pi epsilon naught R and zero, और दूसरा है ऑप्शन सी है Q upon four pi epsilon naught R, और इसी के दूसरा ऑप्शन, इसी का दूसरा वैल्यू है Q four pi epsilon naught R square, और ऑप्शन डी है जीरो, दोनों जीरो हैं। तो यहाँ ध्यान देने की ज़रूरत है, कोई बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं है, लेकिन चूंकि इसमें दोनों आंसर सेम जैसे होते हैं तो हम गलत लगा के, तो दोनों ध्यान देना होगा कि कंडक्टिंग स्फीयर पे जब भी हम चार्ज देते हैं तो चार्ज पूरे उसके सरफेस पर आ जाता है, तो inside the conducting sphere charge क्या होता है, जीरो होता है, और चार्ज जीरो होने के कारण गॉसियन सरफेस अगर हम ड्रॉ करें अंदर तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो मिलता है। वहीं अगर Electric potential की बात करें तो one upon four pi epsilon naught Q by R. तो देखिए यहाँ पे इस तरीके का आंसर दिया हुआ है कि आप कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन देखिए पहले पूछा क्या है, पहले पूछा electric potential and electric field respectively, यानी आंसर भी इसी ऑर्डर में होने चाहिए, यानी पहले Electric potential पूछा है और बाद में इलेक्ट्रिक फील्ड। तो पहले आपको वो आंसर ढूंढना है जिसमें आपको ये वैल्यू मिले, तो Q upon four pi epsilon naught R, और दूसरा ऑप्शन आपकी जीरो वैल्यू जीरो होनी चाहिए, यानी ये ऑप्शन आपका सही है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आ रही है। अगर पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को लाइक कर लीजिए और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में पहुँचे। तो यहाँ पर आपको एक तरीके से हंड्रेड परसेंट मटेरियल वो भी फ्री मिल रहा है, आपको मटेरियल स्टडी मटेरियल मिल रहा है ऑनलाइन वीडियोस क्लास के, ऑनलाइन वीडियोस के थ्रू। साथ ही साथ क्वेश्चंस भी हम दे रहे हैं पर्याप्त, एक टॉपिक से कम से कम सत्तर अस्सी क्वेश्चंस हम आपको MCQs दे रहे हैं जो आपके प्री में बहुत कुछ हेल्प करेगा। उसके बाद हम हर संडे आपको एक टॉपिक पर टेस्ट ऑर्गेनाइज भी कर रहे हैं जिससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो। तो एक तरीके से हंड्रेड परसेंट आपको मटेरियल आपको Mishra Education में मिल रहा है। तो उम्मीद करता हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और लोगों में बताने बताएंगे भी। साथ ही साथ आप बेल आइकन के भी प्रेस कर लीजिए ताकि अगर वीडियोस अपलोड होती हैं तो सबसे पहले आपके पास अपडेट जाए और आप जल्दी से जल्दी उस वीडियो को देख पाएँ। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।